Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपका अपने चैनल में फिर स्वागत करता हूँ। तो स्टूडेंट आज हम बात करेंगे आपका जो आज का पेपर था और जो अभी बाकी इन दिनों पेपर आपके हुए हैं 20 तारीख से लेकर 24 के बीच में, ठीक है। तो इससे संबंधित जो भी हमारे पास क्वेश्चन प्रोवाइड हुए हैं ऑल इंडिया से, क्योंकि हर डेट पे अलग अलग एग्जाम हर बच्चे के हो रहे हैं, हर डिस्ट्रिक्ट के वाइज, ठीक है। तो आज हमारे पास जो टॉपिक होगा वो होगा खाली टैली से संबंधित क्वेश्चन आपको हम सॉल्व करवाएंगे। 100 से ज़्यादा क्वेश्चन हमारे पास जो है प्राप्त हुए हैं, तो उन सभी क्वेश्चन हिंदी में आपको एक्सप्लेन कर देंगे, क्वेश्चन हमारे पास इंग्लिश में आए हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, एक टैली का सॉफ्टवेयर जरूर अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लें, जो कि आपको काफ़ी हेल्पफुल करेगा इन सभी क्वेश्चन को समझने में, और फर्दर फ्यूचर में अगर आप डेटा एंट्री पे जॉब या अकाउंटिंग पे काम करते हैं तो भी आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो हमारे पास जो है टैली आर पी नाइन का सॉफ्टवेयर अवेलेबल, ऑलरेडी मैं आपको इस पर वीडियो बना चुका हूँ प्रैक्टिकल संबंधित। तो एक क्वेश्चन आपका प्रैक्टिकल का भी रह गया तो उसको भी हम आपको बता देंगे जल्दी, ये सभी एग्जाम होने के बाद कभी भी बीच में वो हम आपको बता देंगे। तो ये है टैली का सॉफ्टवेयर, इसको फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम इसी पे संबंधित क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाएंगे और साथ ही इसमें भी आपको बताते जाएंगे कहाँ पे वो मेनू आपके अवेलेबल होते हैं, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, ठीक है। टेलीग्राम का ग्रुप यहाँ पे बना हुआ है, कोपा स्टूडेंट जो भी है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर हर वीडियो का टाइटल और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और बाकी सारी वीडियोस यहाँ पे अवेलेबल हैं, प्लेलिस्ट हमने आपके आपके लिए बना दी है। जितने भी आपके मॉक टेस्ट हैं वो सारे कोपा थ्योरी मॉक टेस्ट वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, और जो प्रैक्टिकल के बच्चे हैं वो यहाँ पे प्रैक्टिकल देख सकते हैं। और बाकी इधर आप चले जाएंगे तो ओल्ड जो वीडियोज़ हैं उनको भी आप देख लें वहाँ से, जैसे कि कोपा ITI मॉक टेस्ट यहाँ पे पड़े हुए हैं, और भी हैं कोपा आपके जो ई एस के हैं और डब्ल्यू सी एस के वीडियो आपको फिटर वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फटाफट, जो आज का टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और इसको अच्छे से समझ लें, आपका टैली का पूरा पूरा टॉपिक यहाँ से कवर हो जाएगा, इसके बाद आपका क्वेश्चन नहीं मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर वन से है यहाँ पे पूछा जा रहा है sales tax ledger falls under which group, यानी कि जो सेल्स टैक्स की लेजर आती है, यानी सेल्स हो सकता है यहाँ पे परचेज सेल्स या जितने भी जो टैक्सेस से संबंधित, जहाँ पे टैक्स संबंधित वर्ड आ जाए तो वो जो लेजर बनेगी वो किस ग्रुप के अंतर्गत आएगी। तो जहाँ पे ड्यूटीज और टैक्स टैक्सेस संबंधित आपका टॉपिक पूछा जा रहा है तो वो आपका सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक ही लेजर में जाएगा, जो आपका होगा ड्यूटी एंड टैक्सेस, यानी कि अगर जीएसटी लेवल पे वर्क हो रहा होगा वहाँ पे और जीएसटी पे मतलब आपका काम हो रहा होगा और आपका वहाँ पे सेल टैक्स अगर पूछा गया है और या सेल ड्यूटीज़ के संबंधित कोई क्वेश्चन है, टैक्स से संबंधित क्वेश्चन है, तो उसमें आपका जो लेजर समय हमेशा बनेगी किसमें, ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में बनेगी। तो ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पे डी, ठीक है। Question number second, question number second है the shortcut key to quit from Tally, यानी कि टैली से अगर हमको क्विट क्विट करना है यानी कि बाहर आना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होती है। तो सिंपल सा आ जाते हैं, देखिए सब में अलग अलग होती है। इसको ओपन करने के लिए वर्क एंड एजुकेशन मोड पे एंटर आपको करना है। अब ये हमारे पास टैली आ गया, ठीक है, एक कंपनी हमारे पास एक बनी हुई है। तो हम अगर हम टैली से हमको बाहर आना है क्विट, देखिए क्विट यहाँ पे लिखा होता है, इस पर जाके भी हम बाहर जा सकते हैं, यानी कि इससे डिलीट बंद कर सकते हैं, लेकिन हमको शॉर्टकट की यूज़ करनी है। तो देखिए कंट्रोल क्यू है, कंट्रोल एम है, कंट्रोल पी है, कंट्रोल एल है। अब अगर यहाँ पे अगर आप एम एस ऑफिस वाला फॉर्मूला लगाएंगे क्विट करने के लिए तो नहीं काम करेगा, ठीक है। तो इसकी शॉर्टकट की देखिए आपको अगर जाननी है तो कैसे आप जान पाएंगे, हम दबाएंगे एस्केप, एस्केप दबा के भी देखिए क्विट का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो सिंपल सा है, इसके लिए जो शॉर्टकट की होती है वो सिर्फ एक ही होती है, कंट्रोल प्लस क्यू। तो कंट्रोल और क्यू दबाते हैं, देखिए आपका क्विट हो जाएगा, बंद हो गया पूरा सॉफ्टवेयर। तो इसके लिए कौन शॉर्टकट होगी आपकी क्विट करने के लिए, कंट्रोल और क्यू, डायरेक्टली आपसे बंद हो जाएगा, आपसे यस और नो भी नहीं पूछेगा। हम फिर से इसको ओपन कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the full form of TCS. अब टीसीएस का यहाँ पे देखिए फुल फॉर्म पूछा गया है, तो टीसीएस का फुल फॉर्म होता है यहाँ पे tax collected at source, tax collected at source. Important question है, ऑप्शन हो जाएगा आपका A, tax collected at source, ठीक है। इसको हमने ओपन कर लिया वर्क एंड एजुकेशनल मोड पे, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is TAN, T A N यानी कि टेन का फुल फॉर्म यहाँ पूछा गया है, ये भी आपसे टैक्स से संबंधित ही होगा क्वेश्चन। तो डी ऑप्शन हो जाएगा टैक्स असेसमेंट नंबर, आपका एक टीडीएस होता है, एक टैक्स होता है, तो टेन यहाँ पे है टैक्स असेसमेंट नंबर, इसके फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म जरूर आप तैयार कर लें जो भी इसके फुल नेम है। तो टेन का हो जाएगा टैक्स असेसमेंट नंबर, ठीक है। The shortcut key is use to sales order, यानी कि सेल्स ऑर्डर अगर हम लेना है तो उसके लिए शॉर्टकट की यहाँ पे क्या बनाई गई है, तो उसके लिए शॉर्टकट की है alt plus F five, alt plus F five दबा के आप सेल्स ऑर्डर ले सकते हैं डायरेक्टली। तो सिंपल सा आप, लेकिन देखिए ये सारे कैसे काम करते हैं उसके लिए आपको एंट्री होनी चाहिए अंदर, यानी कि आपको वाउचर के अंदर जाके ही वो काम करता है, ऐसे नहीं कहीं भी आप अगर प्रेस कर देंगे तो आप सोचेंगे वहाँ पे काम कर दिया, तो ऐसा नहीं है। वो एक पर्टिकुलर प्रोग्राम होगा जिसके अंदर ही जाके वो कीज जो है वो आपकी काम करती हैं, ठीक है। तो अगर सेल्स का सेल्स का ऑर्डर लेना है उसके लिए शॉर्टकट की यहाँ पे क्या है, ऑल्ट प्लस एफ फाइव, ठीक है। तो जब हम सेल्स के अंदर होंगे, सेल के डिपार्टमेंट में होंगे, तो वहाँ पे आप इसको यूज़ करेंगे तो आपका ये वर्क करेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, voucher class is a pre defined voucher that voucher types that help to, यानी कि वाउचर जो क्लास होती है प्री डिफाइंड वो आपकी uh, किस प्रकार से आपको हेल्प करती है, ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिक एंट्री करने में, ऑटोमेटिक कैलकुलेशन या मिनिमाइज करने में, या ऑल ऑफ this. तो वाउचर क्लास जो आपको हेल्प करता है, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, यानी कि ऑटोमेटिकली एंट्री, ऑटोमेटिक कैलकुलेशन और मिनिमाइज एरर सभी में हेल्प करता है, तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे डी, ठीक है। Question number seven, what is the utility of Tally vault password, यानी कि टेली के पासवर्ड से हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो और क्या क्या उसमें यूज कर सकते हैं, तो ए ऑप्शन बनेगा इसका, वॉल्ट पासवर्ड का मतलब होता है यहाँ पे it it will not show the company name in the company selected, यानी कि जब हम इसका यूज़ करते हैं तो कंपनी, हमारी कंपनी का नेम है वो इसमें शो नहीं होता है, ठीक है। जब हम वॉल्ट पासवर्ड का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप जाके देखेंगे तो देखिए बहुत से जो आपके फीचर्स होते हैं वो एक्टिवेट नहीं होते हैं, ठीक है, आपको वो एक्टिवेट करने पड़ सकते हैं, तो वो हम आपको समय समय बता देंगे। यहाँ पे हमारे पास लगभग सारे ही जो है ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। तो बहुत से ऑप्शन वो फीचर्स पे जाके या कॉन्फ़िगरेशन पे जाके हमको एक्टिवेट करने पड़ते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जो होता है वो मैंने आपको बता दिया। What is the utility of Tally vault password का मतलब यही होता है कि उस उस समय जब आप उसको लगाते हैं तो it will not show the company name in the company select, यानी कि कंपनी अगर आपने सेलेक्ट किया तो उसका नाम वो आपको शो नहीं करेगा अगर आपके पासवर्ड प्रोटेक्टेड है तो। एट नंबर है service tax report can be seen from, यानी कि सर्विस टैक्स अगर हमको रिपोर्ट देखनी है तो हमको कैसे देखना पड़ेगा, उसको देखने के लिए तरीका क्या है, उसका शॉर्टकट क्या है। तो उसके लिए हमको पहले डिस्प्ले पे जाना पड़ेगा। देखिए सभी में डिस्प्ले का पहले ऑप्शन दिया है, तो डिस्प्ले में जाके हमको जाना है स्टेटरी रिपोर्ट पे, डिस्प्ले उसके बाद स्टेटरी रिपोर्ट पे, तो ऑप्शन ए होगा। दिखा देते हैं, हम डिस्प्ले पे जाते हैं और देखिए यहाँ पे ऑप्शन जरूर होगा स्टेटरी रिपोर्ट, इसमें डालेंगे जीएसटी। तो देखिए जीएसटी के जितने भी नंबर चीज़ें हैं, जीएसटी वन, जीएसटी टू और जीएसटी थ्री भी, या जीएसटी एनुअल कंपोजिशन या ई वे बिल या चलान चलान वगैरह जो भी है वो सब यहीं से आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से पूरा आपका ये जो कंपनी हमारी बनी थी वो आपका इस प्रकार से दिखा देगी। जो बी टू बी इनवॉइस है वो कौन सी है, कितना बिल है, वो सारा चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो यही आपसे पूछा गया था कि सर्विस टैक्स रिपोर्ट अगर आपको देखनी है तो किसमें जाना पड़ेगा, डिस्प्ले के साथ स्टेटरी रिपोर्ट में, ठीक है। स्टेटरी मास्टर अलग चीज़ है, अकाउंट बुक अलग बुक है, डे बुक अलग चीज़ है, ये सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, at the time of branch transfer sales ledger is created under which VAT oblique tax class, यानी कि अगर हमको ब्रांच ट्रांसफर या फिर सेल्स लेजर क्रिएट करनी है तो अंडर और वैट टैक्स क्लास किस क्लास के अंदर आएगा, सेल्स विद वैट या एक्सपोर्ट या कंसिग्नमेंट, ब्रांच ट्रांसफर, आउटवर्ड या ऑल ऑफ this. तो नाइन्थ का बताएं इसमें क्या होना चाहिए। तो ये आपका जो अंडर लेजर क्रिएट करेगा वो आएगा कंसिग्नमेंट ब्रांच ट्रांसफर आउटवर्ड के अंतर्गत ये आएगा, ठीक है। ऑप्शन हो जाएगा C. Discount column is available, discount column column जो होता है वो आपको कहाँ मिलता है, अकाउंटिंग वाउचर में, सेल्स इनवॉइस में, परचेज में या फिर बोथ में। तो सिंपल सा है, देखिए डिस्काउंट होगा तो सेल्स में भी आप डिस्काउंट दे सकते हैं और परचेज के समय भी दे सकते हैं। तो सेल्स और परचेज में बेसिकली डिस्काउंट होता है, यानी कुछ खरीदेंगे या बेचेंगे तो ऑप्शन हो जाएगा बेसिकली इसका डी, बी और सी, ठीक है। अकाउंटिंग वाउचर तो अलग चीज़ हो गई आपका, ठीक है। सेल्स और परचेज में ही आप डिस्काउंट देते हैं तो ऑप्शन हो जाएगा D. Which option from company info dot menu is selected to create a new company in Tally, यानी कि न्यू कंपनी अगर हमको सेलेक्ट करनी है सिलेक्टेड कंपनी अगर आपके पास है और न्यू हमको क्रिएट करनी है तो हम किसमें जाएंगे, क्रिएट कंपनी या क्रिएट या न्यू कंपनी या कंपनी क्रिएट। यहाँ पे देखिए ऑप्शंस होते हैं बहुत सारे, हम बैक आते हैं अपने गेटवे ऑफ टैली पे जाते हैं तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलता है सेलेक्ट कंपनी का, ठीक है। इसमें आप कंपनी सेलेक्ट कर सकते हैं F1 दबा के, उसके बाद ऑल्ट F1 दबा के सेट कंपनी पे जाएंगे तो देखिए क्रिएट कंपनी का ऑप्शन मिलता है हमेशा आपको। तो इसमें क्या ऑप्शन बन जाएगा, क्रिएट कंपनी। और और जो आपकी लेजर्स होती हैं अदर सॉफ्टवेयर में वो अलग अलग हो सकती हैं, न्यू कंपनी या क्रिएट कंपनी नहीं, तो सिर्फ क्रिएट कंपनी का ही ऑप्शन आपको टैली में मिलता है न्यू कंपनी को बनाने के लिए। ये ऑप्शन लगा लें। ट्वेल्व नंबर है, is the shortcut to delivery note from inventory voucher in Tally. Shortcut आपको बतानी है, इन्वेंट्री वाउचर अगर हमको लगाना है, इन्वेंट्री नोट वाउचर, तो बैक आते हैं, देखिए यहाँ पे आपको कंपनी सेलेक्ट कर लेते हैं पहले हम, ये थी हमारी। तो इन्वेंट्री वाउचर यहाँ पे इन्वेंट्री नोट वाउचर सब इसी के अंदर आपको मिलेगा, ठीक है। इन्वेंट्री है या फिर अकाउंटिंग है, तो ये सारे वाउचर यहाँ पे दिए होते हैं, ठीक है। इन्वेंट्री की इन्फॉर्मेशन लेनी तो इसके अंदर चले जाएंगे, इन्वेंट्री की आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है, कितना स्टॉक वगैरह है। तो इसकी जो शॉर्टकट की बेसिकली पूछी जा रही है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं, यहाँ पे ऑप्शन बनेगा बी, यानी कि alt plus F eight. Alt F eight दबा के हम क्या पता कर सकते हैं, आपके जो भी डिलीवरी नोट है फ्रॉम इन्वेंट्री वाउचर में वो आप पता कर सकते हैं, ठीक है। Thirty number, what is the shortcut key तो आप जूम टीडीएस चालान, आपका टीडीएस जो चालान है उसको अगर हमको जूम करके देखना है तो उसके लिए शॉर्टकट की यहाँ पे क्या बनाई गई है, तो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन आंसर आएगा सी, ऑल्ट प्लस जेड दबा के हम जूम कर सकते हैं, ठीक है। ऑल्ट और जेड दबा के हम अपने टीडीएस चालान को जूम कर सकते हैं। Online voucher creation from day book report by pressing, online voucher अगर आप हमने क्रिएट किया है तो उसकी डे बुक की रिपोर्ट अगर हमको निकालनी है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होगी, यहाँ पे 14 का ऑप्शन हो जाएगा ए, यानी कि ऑल्ट और ए, ऑल्ट ए दबा के हम उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको पहले डे बुक में जाना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले आपको डिस्प्ले जाना पड़ेगा, डे बुक जाना पड़ेगा और फिर यहाँ पे ऑल्ट और ए वगैरह जो भी है, देखिए ऑल्ट ए में दबाया तो देखिए डायरेक्ट कहाँ पे आ गया हमारा अकाउंटिंग वाउचर में ये आपको ले जा रहा है, ठीक है। जिसकी भी जानकारी चाहिए तो सीधे आप वहाँ पर जाके उसको क्रिएट कर सकते हैं, तो ऑल्ट ए हो जाएगा। फिफ्टी नंबर है, which of the following is the pre defined stock category in Tally. Pre defined stock category आपको देखिए स्टॉक का ऑप्शन कहाँ मिलता है आपको, अभी मैंने आपको दिखाया था। तो देखिए स्टॉक समरी यहाँ पे दिया है, ठीक है। लेकिन हमको स्टॉक अकाउंट में जाएंगे तो देखिए तीन लेजर्स हमको मिलती है। इन्वेंट्री में जाएंगे तो देखिए स्टॉक आइटम, स्टॉक ग्रुप का ऑप्शन आपको मिल जाता है इन्वेंट्री इंफॉर्मेशन में। तो वही आपको पूछ रहा है ये आप में क्या कौन कौन से ऑप्शन आपके होते हैं, प्राइमरी स्टॉक होता है या सिंबल दिया होता है या स्टॉक या मेन लोकेशन। तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा आपका वो सी हो जाएगा, यानी कि प्राइमरी ऑप्शन आपको हमेशा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा सी, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर नया स्टार्ट होता है यहाँ पे, यानी कि वन फिर से आ गए हम। तो Tally package is developed by Tally को डेवलप आपका किसने किया था? तो ना ही माइक्रोसॉफ्ट ने, ना ही एडोब ने, ना ही एप्पल ने, टैली सोल्यूशन ने आपका टैली सॉफ्टवेयर को डिफाइन किया था। तो ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी कि डेवलप किया था। Single entry mode is applicable for, यानी कि सिंगल एंट्री अगर हमको करनी है तो किसमें कर सकते हैं? पेमेंट वाउचर में, काउंटर रिसिप्ट। सिंगल एंट्री करने के लिए हम यूज कर सकते हैं किसी भी एक वाउचर को, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे डी, ऑल ऑफ these, इन, ती, इन तीनों का यूज कर सकते हैं सिंगल एंट्री करने के लिए। We can create multiple user in Tally activate, यानी कि मल्टीपल यूजर हम क्रिएट कर सकते हैं किसमें? टैली ऑडिट में या यूज से सिक्योरिटी कंट्रोल या बोथ। तो तीसरा हो जाएगा इसमें, ओ, इसमें ऑप्शन आपका हो जाएगा आंसर नंबर बी आएगा, यानी कि यूज सिक्योरिटी कंट्रोल का यूज करके हम मल्टीपल टेली एक्टिवेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा B. Question number four, the shortcut use to activate calculator. आपके टैली में एक कैलकुलेटर होता है नीचे, अगर आपने देखा होगा, ठीक है। जब हम अपने अंदर जाएंगे कंपनी के अंदर और अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे तो देखिए नीचे हमको एक कैलकुलेटर मिलता है यहाँ पे नीचे, ठीक है। उसको हमको एक्टिवेट करना होता है, तो उसको एक्टिवेट करने की शॉर्टकट की यहाँ बेसिकली क्या पूछी जा रही है वही आपको बतानी है। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, तो दिया है control A, control B, control M और कंट्रोल एन। अब देखिए कंट्रोल सी होता तो आप मानते कि हाँ एक कैलकुलेटर है, लेकिन इसमें कोई भी ऐसा नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन बनेगा बेसिकली डी बनेगा, यानी कि कंट्रोल एन। यहाँ पे जब हम जाएंगे और कंट्रोल एन प्रेस करेंगे तो देखिए नीचे आपका कैलकुलेटर आ गया, नीचे यहाँ पे देखिए आ गया, एक्टिवेट हो गया। हम टू प्लस टू कर देते हैं तो देखिए ऑप्शन हो जाएगा फोर, ठीक है। कीबोर्ड को एक्टिवेट, सॉरी कैलकुलेटर को एक्टिवेट करने के लिए कंट्रोल एन दबाते हैं। कंट्रोल एन और जगह आपकी न्यू हो सकती है, लेकिन टैली के फॉर्म में अगर हम किसी लेजर के अंतर्गत अंतर्गत है, जैसे हमने पेमेंट वाउचर के अंदर है अभी हम, तो यहाँ पे हम कंट्रोल एन दबाते हैं तो आपका कैलकुलेटर एक्टिवेट हो जाता है। इस प्रकार से आप कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ मल्टीप्लाई, गुणा, भाग कुछ भी कर सकते हैं। देखिए हो गया यहाँ पे कैलकुलेशन इस प्रकार से। जैसे आप बटन दबाएंगे क्लोज हो जाएगा और यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। देखिए ठीक है, ये सारा चीज़ यहाँ पे कैलकुलेटर आपको मिल जाता है, ठीक है। Next, what is MRP. MRP का फुल फॉर्म यहाँ पूछा गया है, ठीक है। तो वो सिंपल सा है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस हो जा होता है इसका, तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे भी मैक्सिमम रिटेल प्राइस, ठीक है। नेक्स्ट है voucher class for interest calculation created based on. Voucher class जो होती है for interest calculation based on किसमें आपकी जाएगी voucher class, debit and credit note में, जनरल वाउचर में, या रिसिप्ट एंड पेमेंट वाउचर में, या बोथ में। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा ए हो जाएगा, डेबिट और क्रेडिट नोट में हम इंटरेस्ट कैलकुलेशन अपना करते हैं, किसमें, डेबिट एंड क्रेडिट नोट में।
क्वेश्चन नंबर सेवन है we can cancel a voucher using अगर हमको वाउचर को आपको कैंसिल करना है तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की है यहाँ पे, तो ऑप्शन हो जाएगा ए कंट्रोल सॉरी ए हो जाएगा ऑल्ट और एक्स। ऑल्ट एक्स से आपका जो भी वाउचर है उसको हम कैंसिल कर सकते हैं। वाउचर की एंट्री जब आप करेंगे तो वहाँ पे कंट्रोल एक्स दबा के ऑल्ट एक्स दबा के उसको आप कैंसिल कर सकते हैं, वहाँ पर क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। Transfer to material from one godown to another godown, यानी कि किसका यूज़ करेंगे, एक कोई मटेरियल हमारा गोडाउन बना हुआ है उसको दूसरे गोडाउन में ले जाना है, तो स्टॉक जर्नल, परचेज जर्नल या मैन्युफैक्चरिंग या बोथ। एट्थ का ऑप्शन देखिए क्या होना चाहिए, ए बनेगा स्टॉक जर्नल, कि कोई एक स्टॉक आपके गोडाउन में रखा था, हमको उस, वह उसको क्लोज करना था या फिर वहाँ से कंपनी को बंद करना था, तो दूसरे गोडाउन में उसको शिफ्ट करने के लिए स्टॉक जर्नल पर जाके उसको हम करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन होता है इन्वेंट्री में स्टॉक मैनेजमेंट का, स्टॉक ग्रुप यहाँ पे देखिए क्रिएट किए जाते हैं, इस प्रकार से देखिए बने हुए हैं। स्टॉक आइटम यहाँ पे होता है इसी प्रकार से, तो जो भी आपके आइटम है उसको आप मूव करा सकते हैं ईजिली, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके लिए हम लोग स्टॉक जर्नल का यूज़ करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, to remove a line all report screen sort करने की जो हमारी रिपोर्ट आती है, जैसे डिस्प्ले पे हम गए मान लीजिए, तो यहाँ पे हम जाते हैं मान लीजिए अकाउंट बुक में और हम परचेज की रजिस्ट्री निकालते हैं। अब देखिए यहाँ पे लाइंस होती हैं बहुत सारी, तो इन लाइंस को हटाने के लिए वो क्या शॉर्टकट की है बेसिकली, तो रिपोर्ट या कोई आप देख रहे हैं उस रिपोर्ट में स्क्रीन पे लाइन हटाने के लिए क्वेश्चन नंबर नाइन हो जाएगा, ऑल्ट दबा के आर आपको दबाना है तो वो सारी लाइन आपकी चली जाएंगी, ठीक है। देखिए ऑल्ट आर आर दबाया हमने तो देखिए इस प्रकार से ये सब कुछ यहाँ पे रिमूव होता जा रहा है, ठीक है। तो आपकी लाइन जो है वो आपकी सारी रिमूव हो जाती है। बाकी अलग अलग है, अभी हम रिपोर्ट के अंदर तो नहीं है, अभी हम सिर्फ सिंपल सा परचेज एंट्री के अंदर हैं। अगर हम रिपोर्ट के अंदर जाके आपको दिखाएं तो जैसे कि ये है हमारी रिपोर्ट जीएसटी, ठीक है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ से रिमूव होना स्टार्ट हो जाती है, लाइन जो आपकी है वो रिमूव होने लगती है। उसके बाद है multiple godown are activate from, यानी कि मल्टीपल गोडाउन अगर आपको एक्टिवेट करना है तो उसकी शॉर्टकट की पूछी जा रही है। क्वेश्चन नंबर टेन है, तो ऑप्शन बनेगा बी, एफ इलेवन दबाएंगे और फिर, फिर दबाएंगे एफ टू। तो देखिए यहाँ पे एफ इलेवन के लिए शॉर्टकट की इसको फीचर बोलते हैं, एफ इलेवन दबाएंगे, फिर उसके बाद हम दबाएंगे एफ टू। तो देखिए और एफ टू दबाएंगे तो देखिए यहाँ पे कहाँ पे गया, इन्वेंट्री ऑप्शन पे गया। अब इसमें हमको क्या हटाना है, मल्टीपल गोडाउन पे। तो यहाँ पे देखिए मल्टीपल गोडाउन का ऑप्शन जरूर कहीं ना कहीं आपका दिया होगा, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे सारे ऑप्शन आपको दिए गए होते हैं, यहाँ से आप जो भी चीज़ें एडिट करना चाहते हैं वो ईजिली कर पाएंगे। स्टॉक आइटम या गोडाउन वगैरह जो भी है वो सब यहीं से आपका मेंटेन होगा, ठीक है।
तो अभी हमको कुछ सेटिंग नहीं करनी है, ठीक है। बाकी यहाँ पे भी ऑप्शन मिल जाते हैं, देखिए यहाँ से भी आप मैनुअली भी कर सकते हैं, लेकिन आप इस प्रकार से करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए, ठीक है। बैक आ जाते हैं, तो F11 दबा के F2 is the shortcut key to select a company, company select करने की शॉर्टकट की यहाँ पे क्या है, 11 का ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे F1, ठीक है, डी होगा, यानी कि F1 से आप कंपनी को सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए सेलेक्ट ये है, हमने दबाया F1 तो देखिए कंपनी का ऑप्शन पूछेगा, जो भी दो कंपनी क्रिएट है वो ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगी F1, ठीक है। उसके बाद is the shortcut key to sales order from payroll voucher, अगर हम पे रोल वाउचर के अंदर हैं और उसको हमको शॉर्टकट की में सेल्स ऑर्डर को सिलेक्ट करना है तो उसके लिए हमारी शॉर्टकट की हो जाएगी क्वेश्चन नंबर 12 की ऑल्ट प्लस F5। तो इसके लिए आपको बहुत सारी शॉर्टकट की याद करनी पड़ेंगी। तो देखिए शॉर्टकट की तो sales order from payroll voucher के लिए हम क्या दबाएंगे, ऑल्ट F5, ठीक है। इसीलिए टैली का काम आसान आपका हो जाता है जब आप शॉर्टकट की जान जाते हैं। Which shortcut key is used to export data of any company in Microsoft Excel spreadsheet और any other company, यानी कि आपका जो डेटा है, ये जो आपने डेटा क्रिएट किया है कंपनी का, ये जो आपकी कंपनी है, इसका डेटा हमको ले जाना है किस पे, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल स्प्रेडशीट पे ले जाना है, तो कैसे उसको ले जाएंगे, तो ऑप्शन है यहाँ पे alt P, alt S, alt O या फिर ऑल्ट ई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 है, बहुत ही सिंपल सा है और इसका ऑप्शन बनेगा ऑल्ट ई, ठीक है, डी ऑप्शन बनेगा। ऑल्ट ई से आप इसका डेटा जो भी है वो ईजिली आप ले जा सकते हैं कहीं पे भी, ठीक है। तो ऐसे नहीं जाएगा, उसके लिए हमको फिर अंदर से जाके सेटिंग्स वगैरह थोड़ी सी करनी पड़ेगी। डिस्प्ले में जाके जो भी डेटा होगा उसके अनुसार ही वो पूरी रिपोर्ट है वो ऑल्ट ई की दबाने के बाद ही वो जाएगी, ठीक है। जैसे कि हमको किसी की डे बुक हमको हमको प्रिंट करनी है तो डे बुक पे यहाँ पे जाके तो इसका देखिए इस प्रकार से ये एक्सपोर्ट होती है डे बुक, देखिए, ठीक है। यहाँ पे हमने दबाया ऑल्ट ई तो यस कर देंगे तो ये जितना भी डेटा होगा वो आपका किस में चला जाएगा, एक्सपोर्ट हो जाएगा एक्सेल में या जिसमें भी आप डालना चाहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो ऑप्शन हो जाएगा alt E. Which shortcut key is used to view configure in Tally, तो कॉन्फ़िगरेशन के लिए शॉर्टकट की क्या है यहाँ पे दी गई F12, तो ऑप्शन हो जाएगा F12 यानी कि डी, सिंपल सा है, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन के लिए कौन शॉर्टकट की है F12, यहाँ पे मैं आपको दबा कर दिखा देता हूँ। F12 दबाएंगे तो इस प्रकार से जर्नल आ जाएगा option, numeric symbol, alt text, ये देखिए सारे ऑप्शन आपको आ जाएंगे इस प्रकार से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है यहाँ पे last, in which voucher type In which voucher type में हम credit purchase entry in posted in Tally, यानी कि किस वाउचर में हम कर सकते हैं एंट्री क्रेडिट परचेज की, पेमेंट में, रिसीप्ट में, जनरल या परचेज में। देखिए 15 का जो ऑप्शन बनेगा वो डी आएगा, यानी कि परचेज के अंदर जो है वो हम क्रेडिट परचेज की एंट्री करेंगे। जाहिर सी बात जब क्रेडिट परचेज बोला तो परचेज की लेजर में जाएंगे, इस प्रकार से जाएंगे, वी दबाएंगे और दबाएंगे F five, sorry F nine जो आपकी परचेज की एफ नाइन दबाएंगे तो हमारी किस में आ जाएगी, परचेज वाउचर में। एफ सिक्स दबाएंगे तो रिसिप्ट में आ जाएगी, एफ फाइव दबाएंगे तो पेमेंट में आ जाएगी, एफ फोर दबाएंगे तो काउंटर में आ जाएगी आपकी। तो 50 नंबर है आपका which group under should be selected for TDS on advertisement. Advertisement account अगर आपका है तो उसमें अगर टीडीएस वगैरह लेना है हमको तो किसमें क्रिएट करेंगे, तो मैंने आपको बताया था जितने भी आपके टीडीएस से संबंधित क्वेश्चन होंगे वो आपके किस में जाएंगे, ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन पे फिर से आते हैं। इनकम टैक्स नंबर जो होता है आपका of the company will appear in which report, यानी कि इनकम टैक्स नंबर आपको कंपनी का क्रिएट करना है तो किस कंपनी रिपोर्ट में आपको दिखाना होता है वो, पेमेंट वाउचर में, रिमाइंडर लेटर या प्रॉफिट लॉस में या फिर कैश बुक में। तो ऑप्शन हो जाएगा ए हो जाएगा, पेमेंट वाउचर में ही आपको वहाँ पे शो करना पड़ता है, ठीक है। जो भी टीडीएस नंबर होते हैं या टैक्स नंबर वो आपको देने पड़ते हैं कि आपने इस अकाउंट या परचेज में ये टैक्स अपना पे किया है। Input VAT credit on capital goods should be defined under, यानी कि इनपुट वैट क्रेडिट है तो वो आपका किस किस कैपिटल गुड्स के अंतर्गत आपका वो आएगा, ड्यूटीज टैक्सेस है, मिसलिनियस एक्सपेंसेस में या फिर करंट लायबिलिटी या कैपिटल में। तो इसमें जो जाएगा आपका लेजर बनेगा ड्यूटीज एंड टैक्स में आएगा, क्योंकि भी आपका वैट से संबंधित है तो ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंतर्गत इसको हम लेंगे, ठीक है। Payroll auto fill is done, payroll को अगर हम ऑटो ऑटो फिल करना है तो उसकी शॉर्टकट की यहाँ पे क्या हो जाएगी, ऑल्ट ए। तो ये फीचर तभी काम करेगा जब आप पेरोल की एंट्री कर रहे होंगे, ठीक है। तो उसी समय आपका ये ऑल्ट ए काम करेगा, वरना अदर लेजर में ये अदर काम करेगा, ठीक है। List of optional voucher we can get from, optional voucher अगर हमको चाहिए तो किस में हमको मिल जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका यहाँ पे, इसमें हो जाएगा डी एक्सेप्शनल रिपोर्ट में हमको ऑप्शनल बॉक्स वगैरह मिल जाएगा। ये कहाँ मिलेगी हमको, जब हम इस पे जाएंगे डिस्प्ले पे तो देखिए एक्सेप्शनल रिपोर्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इसके अंदर आपको जो भी ऑप्शन है वो आपको मिल जाएगा, जो भी आप फाइंड कर रहे हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा D. We can see working capital figure changing, we can see working capital हमको देखना है, उसके बारे में देखना है या चेंजिंग करनी है तो किस वाउचर में जाएंगे, फिफ्थ का ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे सी, यानी कि balance sheet configuration. Balance sheet configuration में जाके वर्किंग के जो भी चेंजिंग वगैरह करनी है वो हम कर सकते हैं। F twelve is known as, F twelve हमारा जो जाना जाता है किससे लिए, कॉन्फ़िगरेशन के लिए, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा कंपनी कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है।
डी हो जाएगा कंपनी की कॉन्फ़िगरेशन अगर हमको करनी है। Find out which is not a default ledger in Tally. अब डिफ़ॉल्ट लेजर कौन सी नहीं होती, टैली के अंदर बहुत सारी लेजर ऑटोमेटिकली बनी होती हैं, तो इसमें से कौन सी लेजर वो नहीं होती है वो आपका पूछा दे रहा है, कौन सी आपकी नहीं है। तो देखिए अकाउंट जो होती है वो आपकी इसमें नहीं होती है, ठीक है। तो सी ऑप्शन होगा, यानी कि कैपिटल अकाउंट है वो आपकी नहीं होती है, बाकी cash in hand profit loss ये आपकी होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा कैपिटल अकाउंट। गलत ना ऑल ऑफ this ना लगा दिए, नहीं तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। How many types of measurement unit we can create in Tally, कितने प्रकार के मेजरमेंट आप क्रिएट कर सकते हैं, तो एट्थ का जो ऑप्शन हो जाएगा सेकंड, यानी कि दो प्रकार के। We can get the report of interest from, interest की रिपोर्ट हम कहाँ से निकाल सकते हैं, नाइन्थ का ऑप्शन हो जाएगा आपका ए, यानी कि statement of account. Statement of account से आप इंटरेस्ट की रिपोर्ट आप निकाल सकते हैं, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे आप जाके डिस्प्ले पे स्टेटमेंट अकाउंट आप देख सकते हैं। We can use stock journal for, stock journal अगर यूज़ करना है तो किसमें जाएंगे, मेंटेन वैट में या प्रोडक्शन ऑफ कंपोजिशन या inter godown transfer of stock या बोथ। तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा टेन का सी हो जाएगा बोथ, यानी कि बी और सी दोनों हो जाएगा, प्रोडक्शन ऑफ कंपोजिशन या फिर inter godown transfer of stock. तो we can use stock journal ऐसे, ये दोनों ऑप्शन आपके ठीक हो जाएंगे, यानी कि डी बनेगा बोथ, डी में आप टिक करेंगे बोथ, ए नहीं होगा, मेंटेन वेट में नहीं आएगा, maintain VAT. Which option is use to print from 16A of TDS, यानी कि कौन सा ऑप्शन से हम प्रिंट कर सकते हैं जब हम 16A TDS को प्रिंट करते हैं, तो उसके लिए देखिए ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं, इसमें से एक ही ऑप्शन सही होगा, गेटवे ऑफ दिल्ली पे जाना है, डिस्प्ले पे जाना है हमको, फिर स्टेशनरी रिपोर्ट पे जाना है, फिर टीडीएस रिपोर्ट पे जाना है, फिर रिटर्न पे जाना है, फिर प्रिंट करना है सिक्सटीन ए फॉर्म में। आपको प्रिंट करके दिखा देता हूँ। तो हम गए डिस्प्ले पे, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या बोला गया है, डिस्प्ले के बाद हमको जाना है स्टेटनरी रिपोर्ट पे, तो ये हमारी स्टेटनरी रिपोर्ट हो गई। उसके बाद हमको जाना है जीएसटी पे, और देखिए इसमें टीडीएस का भी फीचर जो एक्टिवेट नहीं है, इस कारण से इसमें देखिए ऑप्शन नहीं आ रहा है टीडीएस का। तो टीडीएस रिपोर्ट को हमको जो है वो एक्टिवेट करना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो ऑप्शन अगर आपके पास ना आए तो उसके लिए पहले आप जाके फीचर्स को जो एक्टिवेट आप करेंगे टीडीएस वगैरह, देखिए TDS TSS feature, add on feature पे जाके हमको फीचर्स में ऐड कराने पड़ेंगे, ठीक है। बहुत सारे फीचर्स होते हैं वो एक्टिवेट नहीं होते हैं या आपके उसमें दिए नहीं होते हैं, ठीक है। तो उनको पहले हम एक्टिवेट करते हैं, तब ये हमारा जो है ऑप्शन काम करे, क्योंकि इसमें जो अभी हम लेजर पे काम कर रहे थे उसमें टीडीएस का काम था नहीं, ओनली जो काम था हमारे पास टैक्स का काम था, ठीक है। तो वो आप देख लें, जैसे कि देखिए जीएसटी दिया है, वैट है, देखिए यहाँ पे टैक्स ये देखिए है वैट, इसको हमको करना पड़ेगा यस, ठीक है। और हमारा जो है टीडीएस उसको भी हमको करना पड़ेगा यस, ठीक है। और टीसीएस अगर हम यस कर देते हैं तो अभी हम जाते हैं स्टेचुरी रिपोर्ट। अब देखिए यहाँ पे आ गया टीडीएस रिपोर्ट। तो अब मैं आपको सारा ऑप्शन समझा दूंगा। ए, हम गए डिस्प्ले, इसके बाद स्टेटरी रिपोर्ट, फिर यहाँ पे देखिए टीडीएस रिपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक किया हमने और उसके बाद हमारे पास रिटर्न का ऑप्शन आना चाहिए, तो हम गए रिटर्न, ये हमारे पास रिटर्न है, ठीक है, सॉरी। अब यहाँ पे देखिए दो फॉर्म है कुछ, ठीक है, तो बाकी चालान कैंसिलेशन है, इसके अंदर डिटेल अभी हमारी अवेलेबल नहीं क्योंकि हमने इस पर कोई एंट्री की नहीं है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखिए दो फॉर्म हमारे शो हो रहे हैं, तो कुछ इस प्रकार से हम इसकी एंट्रीज वगैरह देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो सिक्सटीन ए फॉर्म प्रिंट करना था तो उसकी जब एंट्री होगी तो आप इसको कर सकते हैं। बाकी हमने एक्टिवेट करने का तरीका आपको बता दिया, अगर एक्टिवेट ना हो तो आप यहाँ पे जाके और यहाँ पे एफ इलेवन दबा के और इसमें टैक्सेस वाले में जाएंगे तो यहाँ पे आप इसका एक्टिवेट ऑप्शन जो है वो एक्टिवेट कर सकते हैं। अभी हम इसको ऑफ कर देते हैं क्योंकि हमको इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, इसको भी नो कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है सेटिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं ईजिली, समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, we can switch from accounting voucher to inventory voucher pressing, यानी कि अकाउंटिंग वाउचर से हमको इन्वेंट्री में जाना है तो उसके लिए हम क्या कर देंगे, उसके लिए शॉर्टकट की हमारे पास क्या हो जाएगी, डी हो जाएगी, alt F one, alt F one दबा के हम एंट्री उसको ट्रांसफर कर सकते हैं अकाउंटिंग से इन्वेंट्री में। थर्टी नंबर है, give the balance from each day for the voucher type has been selected. Day by day आपको अगर वाउचर की बैलेंस देखना है तो उसके लिए हमको सिलेक्ट करना पड़ेगा, थर्टीन का ऑप्शन हो जाएगा, डे बुक में हम जाके उसको कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे गए और डिस्प्ले दबाया डी और यहाँ पे फिर डी दबाया डी, ये आपकी डे बुक आ जाएगी। यहाँ से इसको आप प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन मिलते हैं देखिए, और अगर यहाँ पे अगर देखेंगे तो और ऑप्शन आपको मिल जाएंगे प्रिंट करने के लिए, यहाँ पे आप प्रिंट भी कर सकते हैं, ठीक है। बैक आ गए तो हो जाएगा डे बुक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, दी शॉर्टकट की जो create contra voucher, contra voucher की शॉर्टकट की क्या है, फोर्टीन का ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे C F four, F four से हम कॉन्ट्रा वाउचर को क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया अभी। यहाँ पे गए, वी दबाया और यहाँ पे देखिए एफ फोर दबाया तो कॉन्ट्रा वाउचर यहाँ पे क्रिएट कर पाएंगे। फिफ्टीन लास्ट क्वेश्चन है, where do we record purchase return और सेल्स रिटर्न और डिस्क्रिप्शन, बैड डेबिट एक्सेट्रा। तो ये सारी एंट्री हम किस में कर पाएंगे, फिफ्टीन का ऑप्शन हो जाएगा जनरल वाउचर में। जनरल वाउचर इसलिए यहाँ पे बेस्ट वाउचर होता है, यहाँ पे जाके हम देखिए सारी यहाँ पे एंट्रीज हम कर सकते हैं किसी प्रकार की, यानी कि रिकॉर्ड, परचेज, सेल, रिटर्न, हर प्रकार की जनरल एंट्री यहाँ पे की जा सकती है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी जनरल एंट्रीज, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन आपको समझ में आ गए, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं जो मैंने आपको इसमें सॉल्व करवा दिए हैं। आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन देखते हैं।
The shortcut use to optional voucher is, यानी कि शॉर्टकट की बतानी है ऑप्शनल वाउचर के लिए, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका बी हो जाएगा control plus L, control plus L से आप ऑप्शनल वाउचर को क्रिएट कर सकते हैं। सस्पेंस अकाउंट जो है group of group is defined under, suspense account आपके किसमें आ जाते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका बी, यानी कि लाइबिलिटीज में सस्पेंस अकाउंट हमारे आ जाएंगे। तो कुछ सस्पेंस अकाउंट होते हैं आपके। To alter a master while making an entry और viewing a report, यानी कि जब अल्टर फीचर का यूज़ करते हैं मास्टर फीचर में जाके, तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होती है, किसी भी एंट्री को डिलीट वगैरह करना है तो वहाँ पे डिलीट का ऑप्शन नहीं मिलता है, आपको अल्टर का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे ए हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एंटर दबा के उसको हम अल्टर कर सकते हैं, ठीक है। To see any report in detail way press, detail way में अगर आपको कोई रिपोर्ट देखनी है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन हो जाएगा, आंसर आएगा बी ऑल्ट सी, क्या हो जाएगा ऑल्ट सी दबा के डिटेल रिपोर्ट आप देख सकते हैं easily. Pre defined billing term can be maintain through, pre defined हमको बिलिंग टर्म मेंटेन करने हैं तो किसके अंतर्गत आएगा ये आपका डी ऑप्शन आएगा, यानी कि वाउचर क्लास में। सिक्स है which key is use to post entry in debit note, debit note करने के लिए पोस्ट एंट्री अगर करनी है तो बी ऑप्शन बनेगा control plus F nine. Seven है which shortcut key is use to enable value added tax, यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स अगर हमको ऐड करना है उसके लिए शॉर्टकट की देखिए बोली गई है यहाँ पे F one, F two, F five और एफ इलेवन, अभी मैंने आपको करके दिखाया था। तो देखिए डी ऑप्शन बनेगा एफ इलेवन के अंदर हम जाके करेंगे, जैसे अभी हमने आपको दिखाया था, यहाँ पे गए थे और यहाँ पे सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, ठीक है। बाकी इसमें आपका वो देखना इन्वेंट्री में है तो आप इस पर चले जाएंगे, बाकी अगर स्टे, स्टेशनरी में तो इसमें चले जाएंगे, और नया फीचर ऐड करना है तो एड ऑन में जाएंगे, ठीक है। Next is the shortcut key to ident from inventory voucher in Tally, inventory voucher in Tally F eight है आपका, एट है आपका, तो ए हो जाएगा control F seven, control plus F seven. Nine number है which key is press to go to gateway of Tally from company to menu, अगर हम कंपनी इस मेनू में है तो कौन सी की दबाएंगे, एफ नाइन में आपका ऑप्शन आ जाएगा स्केप की, ठीक है। मान लीजिए किसी कंपनी में हमको गेटवे ऑफ टैली जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हैं और हमको जाना है, मान लीजिए हम कोई कंपनी को सिलेक्ट करते हैं इस प्रकार से, तो अभी हम कंपनी के अंदर आ गए हैं और हम चलते हैं वाउचर पे। अब हमको गेटवे ऑफ टैली पे जाना है तो हम डालते हैं स्केप दबाएंगे, देखिए हम सीधे बाहर आ जाएंगे, गेटवे ऑफ टैली आपका आ गया ये। तो स्केप की E S C.
How many secondary secondary group are there in Tally? Secondary group आपके कितने होते हैं टैली में? टेंथ का हो जाएगा ए, यानी कि तेरह आपके सेकेंडरी ग्रुप उसमें अवेलेबल होते हैं। Question number eleven, is this shortcut to is this shortcut to stock journal from inventory voucher in Tally, यानी कि शॉर्टकट की क्या आपकी स्टॉक जर्नल से इन्वेंट्री में आपको जाने के लिए, तो इलेवन का ऑप्शन हो जाएगा C alt plus F seven. ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा हेल्पफुल आपकी शॉर्टकट कीज होती है जब हम टैली को यूज़ करते हैं। Which shortcut key is press to create a new company के लिए हम क्रिएट करेंगे एफ ट्वेल्व में ऑप्शन हो जाएगा आपका ए ऑल्ट प्लस एफ थ्री। ये आप जरूर ध्यान रखें ऑल्ट प्लस एफ थ्री क्योंकि इंपॉर्टेंट होगी। यहाँ पे ऑप्शन होता है देखिए इसका, ये सेट कंपनी और create company information alt F three में जाके देखिए यहाँ क्रिएट कंपनी का ऑप्शन मिलता है, कंपनी डिलीट करने का ऑप्शन भी आपको इसी में मिलता है, ठीक है। इसको हम लोग कंपनी इंफॉर्मेशन बोलते हैं। Which option you use to make changes are created group of ledger, यानी कि हमने ऑलरेडी क्रिएट कर दिया है उस ग्रुप को, तो वो हमको किस में मिलेगा डिलीट करने के लिए, थर्टीन का ऑप्शन हो जाएगा आपका। तो डिलीट करने का ऑप्शन देखिए, डिलीट वहाँ कभी भी ऑप्शन मिलेगा नहीं, ना ही आपको चेंज मिलेगा, ना ही रिमूव का ऑप्शन मिलेगा, सिर्फ कौन सा ऑप्शन मिलेगा ऑल्टर, यानी कि ये जैसे मान लीजिए हमको ये हमने बनाई अकाउंट, ये ग्रुप बनाया, तो इसमें पहले वाले में आप क्रिएट कर लेंगे, इसमें आप देख सकते हैं, और उसमें डिलीट करने का ऑप्शन होगा। इसमें जाएंगे ऑल्टर पे, मान लीजिए हमको जैसे कि देखिए यहाँ पे सारी जो लेजर बनी होती हैं इतनी सारी, किसी को भी डिलीट करना है, हम इस पर नहीं करते हैं, हम अपने लेजर पे चले जाते हैं और ऑल्टर पे क्लिक करते हैं। मान लीजिए कोई ऐसे अर्जुन जैन की हमको डिलीट करना है, तो यहाँ पे जाके हम इजीली इसको डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है यहाँ पे ऑल्टर का ऑप्शन होता है डिलीट करने के लिए। फोर्टीन है which which step is follow to view purchase register. Purchase register देखने के लिए हमको कहाँ पे कहाँ जाना पड़ेगा, तो देखिए पहले गेटवे ऑफ टैली, फिर डिस्प्ले अकाउंट, फिर परचेज रजिस्टर। तो फोर्टीन का जो है बेसिकली ए ही हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन इसमें रखते हैं। तो thank you for watching video, like share जरूर कर दें और जो भी डाउट हो कमेंट में पूछ सकते हैं।